Hello everyone, welcome to this video. दोस्तों, किसी भी एग्जाम की तैयारी स्टार्ट करने से पहले जरूरी होता है कि हम उस एग्जाम के पास्ट ईयर पेपर्स को अच्छे से एनालाइज कर लें। पास्ट ईयर पेपर की एनालिसिस से हमें पता लगता है कि भाई किस कंपोनेंट की कितनी वेटेज है, कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, कौन से ऐसे एरिया है जहां पर हमारा ध्यान पक्का जाना ही जाना चाहिए, एग्जाम का नेचर क्या है, किस तरीके के क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछे जा रहे हैं, ताकि हम अपनी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी उस हिसाब से बना सकें। दोस्तों, इस वीडियो में मेरा पर्पस रहेगा कि मैं आप लोगों को एपीएफसी एग्जाम के पास्ट ईयर पेपर की डिटेल एनालिसिस बताऊं, ताकि अगर आप लोग एपीएफसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस एनालिसिस को यूज करके अपनी तैयारी को और अच्छा बना सकें। तो ये वीडियो एंड तक पक्का देखिएगा। और दोस्तों, मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट भी करूंगा कि अगर आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इसके साथ साथ अगर आप लोगों को कंप्लीट इन्फॉर्मेशन चाहिए रिगार्डिंग the APFC examination या ईओ एग्जामिनेशन, तो हमने गाइड बुक बना रखी है जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो, तो शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। देखिए, सबसे पहले हम जब एनालिसिस करते हैं तो हमें ये जानना होता है कि इस एग्जाम का लेवल क्या है, किस तरीके के क्वेश्चन इस एग्जामिनेशन में पूछे जा रहे हैं और डिफरेंट सब्जेक्ट्स की कितनी वेटेज है। दोस्तों, एपीएफसी एग्जामिनेशन में आप लोग जानते हैं कि बहुत सारे कंपोनेंट्स आपको प्रिपेयर करने पड़ते हैं, तो ये जरूरी होता है कि भाई कौन सा कंपोनेंट हमें प्रायोरिटी में प्रिपेयर करना है और कौन सा कंपोनेंट हम छोड़ भी सकते हैं। तो ये चीजें हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लेवल ऑफ एग्जाम की। दोस्तों, अगर 2012 का एपीएफसी, 2015 का एपीएफसी और 2023 का एपीएफसी ध्यान से एनालिसिस करें हम उसकी, तो हमें पता लगता है कि ये पेपर बिल्कुल भी आसान नहीं है। इस पेपर का level moderate to tough level है और इसकी जो इंक्लिनेशन है वो टफ की तरफ थोड़ी ज्यादा है, मॉडरेट की तरफ थोड़ी कम है। अगर हम 2023 का एग्जाम भी देखें तो 2023 के एग्जामिनेशन में अगर आप लोगों से 120 क्वेश्चन पूछे गए हैं तो more than 50% questions were there जो कि टफ साइड में जो है फॉल करेंगे, ना कि मॉडरेट साइड पे। तो ओवरऑल जो एग्जामिनेशन का लेवल है वो वैसे तो मॉडरेट टू टफ है, बट हायर जो इंक्लिनेशन है वो टफ साइड पे है। तो आप लोगों को एक बहुत ही क्वालिटी प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। तो अगर मैं टाइप ऑफ क्वेश्चन की बात करूं तो ये एग्जामिनेशन एक टिपिकल यूपीएससी पेपर की तरह लगता है। क्यों लगता है? क्योंकि यहाँ पर आपको फैक्चुअल क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आपसे आर्टिकल के रिगार्डिंग पूछ लिया कि भाई कौन सा आर्टिकल ऐसा है जो वर्कर की मैनेजमेंट में पार्टिसिपेशन के लिए जो है अथॉरिटी प्रोवाइड करता है, तो ये एक सिंपल क्वेश्चन हो गया। कौन सा आर्टिकल है जो यूसीसी के लिए प्रोवाइड करता है, तो ऐसे फैक्चुअल क्वेश्चन एग्जामिनेशन में आते हैं, लेकिन नंबर काफी कम है। उसके अलावा जो मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चन होते हैं वो है एनालिटिकल क्वेश्चन या फिर कंसेप्चुअल क्वेश्चन, जहां पर आप लोगों को पढ़ी हुई नॉलेज को अप्लाई करना होता है। स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन नहीं है, वहां पर आप लोगों को कहीं ना कहीं जो आपने पढ़ा हुआ है उसको आपको लॉजिक लगा के देखना पड़ेगा उस क्वेश्चन के हिसाब से, और फिर जाके आप करेक्ट ऑप्शन पे पहुंचेंगे। दोस्तों, अगर मैं क्वेश्चन के स्टाइल की बात करूं तो वन लाइनर क्वेश्चन भी होते हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन भी होते हैं, मल्टीपल स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन भी होते हैं जहां पर तीन तीन चार चार स्टेटमेंट्स भी हैं, और यहाँ पर क्रोनोलॉजी बेस्ड क्वेश्चन भी हैं, और आपको मैचिंग वाले क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे, आपको ए बी सी डी को मैच भी करना पड़ेगा। तो यहाँ पे डिफरेंट स्टाइल ऑफ क्वेश्चन है। और दोस्तों, ये क्वेश्चन पेपर को लेंथी भी बना देते हैं। अगर वन लाइनर क्वेश्चन है तो पेपर कहीं ना कहीं सिंपल होता है, जल्दी आप कवर कर लेते हो 120 क्वेश्चन दो घंटे में। लेकिन अगर पेपर में मल्टीपल स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है या फिर क्रोनोलॉजी बेस्ड क्वेश्चन है या फिर आपको मल्टीपल ऑप्शन वाले क्वेश्चन दिख रहे हैं तो कहीं ना कहीं वहां पर आप लोगों को टाइम मैनेजमेंट बहुत अच्छे से करनी होती है। तो ये दो लर्निंग हमें यहाँ पर मिल रही है। पहली लर्निंग क्या है कि हमें मेहनत बहुत ज्यादा करनी पड़ेगी क्योंकि पेपर टफ साइड पे है। दूसरी लर्निंग क्या है कि भाई पेपर में एनालिटिकल और कंसेप्चुअल क्वेश्चन ज्यादा आ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं हमें अपनी पढ़ते टाइम जो अपनी कंसंट्रेशन है वो हाई रखनी पड़ेगी और हमें लॉजिक डेवलप करना पड़ेगा। हमें सिर्फ रट्टाफिकेशन नहीं करनी है, हमें चीजों को समझना पड़ेगा, उनको अप्लाई करना आना चाहिए। और तीसरी इंपॉर्टेंट लर्निंग क्या है कि भाई पेपर में हमें टाइम मैनेजमेंट भी करनी पड़ेगी, क्योंकि दो घंटे में 120 क्वेश्चन इस स्टाइल के कंप्लीट करना डिफिकल्ट है अगर हमारी प्रैक्टिस ना हो। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब बात करते हैं कि क्वेश्चंस किस तरह के आ रहे हैं ताकि आप लोग और अच्छे से इसको जज कर पाओ। तो अगर मैं फैक्चुअल क्वेश्चन की बात करूं तो जैसे 2015 में क्वेश्चन पूछा गया था कि Ayodhya is located at the bank of which river. अभी फैक्चुअल क्वेश्चन है और वन लाइनर क्वेश्चन है, यहाँ पर आप लोगों को ज्यादा टाइम नहीं लगेगा अगर आता है क्वेश्चन, और अगर नहीं आता है तो भी आप पास ऑन करोगे, बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करोगे। सिमिलरली एक क्वेश्चन है कि which one of the following pairs of dynasty and king of the Vijayanagar empire is not correctly match. Again factual question है, अगर आता है तो बहुत बढ़िया, अगर नहीं आता है तो सोच भी नहीं सकते, तो कभी नहीं मार सकते। तो ऐसे क्वेश्चंस में आप लोगों का टाइम कम जाता है, प्लस आप लोगों को रट्टा होना चाहिए, आप लोगों की नॉलेज बहुत शार्प होनी चाहिए, आप चीजों को, आप लोगों को चीजें रटी होनी चाहिए, तभी जाकर आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे। अब दूसरे टाइप के क्वेश्चन है कंसेप्चुअल या एनालिटिकल क्वेश्चन। जैसे क्वेश्चन है कि if the prime minister of India is a member of Rajya Sabha, और आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। अब दोस्तों ये चीजें आपको कहीं लक्ष्मीकांत में या फिर डी बसु में या फिर सुभाष कश्यप में लिखी हुई देखने को नहीं मिलेंगी। आपको यहाँ पर अपनी पढ़ी हुई नॉलेज को फ्रॉम द पीएम चैप्टर और from the parliament chapter apply करना पड़ेगा, तब जाकर आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। That's why this question is called conceptual question. Similarly अगर अगला क्वेश्चन देखेंगे, for an inelastic collision between two object which one among the following statement is correct. अब यहाँ पर आपको जनरल साइंस में फिजिक्स के जो इलास्टिक कॉलिजन है, इनइलास्टिक कॉलिजन के टॉपिक हैं, उनकी एप्लीकेशन पता होनी चाहिए और डिफरेंट कंडीशंस पता होनी चाहिए कि किस कंडीशन में क्या होता है, कहां पर मोमेंटम कंजर्व होता है, कहां पर एनर्जी कंजर्व होती है, तभी जाकर आप एक क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। तो this is again analytical question. Again एक और क्वेश्चन देखिए कि which of the following statement about curative petition is correct. आपको तीन स्टेटमेंट दे दिए हैं, मल्टीपल स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन ये हो गया। अब यहाँ पर अगेन आपको सुप्रीम कोर्ट वाले जो टॉपिक हैं उनकी नॉलेज अप्लाई करनी पड़ेगी। और दोस्तों यहाँ पर एक और लर्निंग आपकी हो रही है, अगर आप लोगों ने ध्यान दिया हो कि जो क्वेश्चन है वो आपके स्टैटिक सिलेबस प्लस जो करंट अफेयर का डोमेन है उससे मिक्स मिला के पूछा गया, क्योंकि क्यूरेटिव पिटिशन कहीं ना कहीं न्यूज में रहती है। ठीक है, हमने निर्भया केस देखा है, हमने दो तीन केस और देखे हैं जहां पर क्यूरेटिव पिटिशन का जिक्र हुआ है और करंट अफेयर में टॉपिक आया भी है। तो आप ये देखिए कि भाई स्टैटिक के भी दो स्टेटमेंट हैं और एक स्टेटमेंट करंट अफेयर की, तो टोटल तीन स्टेटमेंट आपकी जो बनी है पेपर में वो कंसेप्चुअल प्लस डायनेमिक जो पार्ट है उसको मिला के बनी है। तो दोस्तों ये भी नॉलेज आप लोगों ने ध्यान में रखनी है। अगेन जैसे मान लो हिस्ट्री का क्वेश्चन पूछा जाएगा जीएस में, तो हिस्ट्री का वही टॉपिक उठाया जाएगा जो कहीं ना कहीं करंट में न्यूज में होगा, तो आपको ये आसानी हो जाएगी भाई मैं कौन सा टॉपिक कैसे पिक करूं। ठीक है, ये क्वेश्चन की बात थी। अब बात करते हैं वेटेज ऑफ डिफरेंट कंपोनेंट। और दोस्तों यहाँ पर आप लोगों की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, आप लोगों को एक ट्रेंड दिखाने के लिए मैंने 2012, 2015 और 2023 की एनालिसिस करी है एपीएफसी एग्जामिनेशन की। तो आप लोग ध्यान से देखिएगा और एक पैटर्न नोट करिएगा। देखिए अगर मैं जनरल इंग्लिश की बात करूं तो 2023 में 20 क्वेश्चन जनरल इंग्लिश से स्ट्रेट फॉरवर्ड पार्ट ए में पूछे गए। टफ क्वेश्चन नहीं थे, डुएबल क्वेश्चन थे। अगर किसी बच्चे को थोड़ी सी भी इंग्लिश की नॉलेज है तो आराम से यहाँ पर 20 में से 15 नंबर ले सकता था। और ये नंबर बढ़ा है। अगर मैं 2010 की बात, 15 की बात करूं तो सिर्फ 10 क्वेश्चन पूछे गए थे और 2012 में 12 क्वेश्चन पूछे गए थे। तो इंग्लिश के जो क्वेश्चन का नंबर है वो इंक्रीज हुआ है और ये नंबर 20 हो गया है। और दोस्तों this is the easiest part I थे आई से, क्योंकि मतलब बहुत डिफिकल्ट नहीं है, जीएस के तरह या अकाउंट्स की तरह डिफिकल्ट पार्ट ये नहीं है, इजी पार्ट है कंपेरेटिव सेंस में, ठीक है। अगर मैं मैथ की बात करूं दोस्तों, मैथ 2015 में 29 क्वेश्चन पे था, 2012 में 7 क्वेश्चन पे था, लेकिन अब ये 15 क्वेश्चन पे आ गया। और मुझे लगता है कि आने वाले पेपर्स में भी आपको यही 15 क्वेश्चन मैथ के और 20 क्वेश्चन इंग्लिश के देखने को मिलेंगे। This is the standard number जो यूपीएससी बाकी एग्जामिनेशन में भी फॉलो कर रहा है रिक्रूटमेंट टेस्ट के। आगे अगर बात करें कंप्यूटर एप्लीकेशन और कंप्यूटर एप्लीकेशन की, तो 10 क्वेश्चन अगेन नंबर फिक्स है। तो आप ये नोट कर लीजिए कि कितने क्वेश्चन आने आ सकते हैं आगे वाले एग्जाम में। तो 20 इंग्लिश के, 15 मैथ के और 10 कंप्यूटर एप्लीकेशन के, ये नंबर आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। अगर करंट अफेयर की बात करूं दोस्तों, कहीं ना कहीं करंट अफेयर की वेटेज डाउन हमें दिख रही है। डायरेक्ट क्वेश्चन करंट अफेयर के नहीं दिख रहे हैं। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं करंट अफेयर को वो स्टैटिक पार्ट से मिक्स करके पूछ रहे हैं, इसलिए वो क्वेश्चन स्टैटिक पार्ट का हो रहा है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि करंट अफेयर के डायरेक्ट क्वेश्चन तो 8 हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उनकी जो इंप्लीकेशन है वो आपको यहाँ पर या फिर यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है। तो इसलिए करंट अफेयर इंपॉर्टेंट तो आपके लिए अभी भी है और आगे भी रहेगा। अगर बात करें जीएस की दोस्तों, this is the most important pattern जो हमने नोट किया है कि जीएस की वेटेज पुराने एग्जामिनेशन में अराउंड 45 प्लस क्वेश्चंस की थी, ठीक है, 2012, 2004 या फिर 2015 में। लेकिन अब ये क्वेश्चन जो नंबर हैं वो कहीं ना कहीं डाउन हुए हैं और हमें सिर्फ 33 क्वेश्चन देखने को मिले हैं in the 2023 examination from the components of history, polity, economics, general science, population development and globalisation. तो नंबर डिक्रीज हुआ और इनमें भी 10 क्वेश्चन फिक्स हैं कि आपके जनरल साइंस के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो अगेन वो भी आप जो है अपने यहाँ पर लिख सकते हैं। अब बात करते हैं तीसरे मोस्ट इंपॉर्टेंट एरिया की, जो है IR, social security and accounts, auditing and insurance. दोस्तों ये एक ऐसा एरिया है जिसकी वेटेज बढ़ती हुई दिख रही है। अगर मैं ईओ एग्जामिनेशन की एनालिसिस भी आपको आगे बताऊंगा, वहां पर भी यही ट्रेंड देखने को मिलेगा और एपीएफसी एग्जामिनेशन में भी ये ट्रेंड क्लियरली विजिबल है कि कहीं ना कहीं ये कंपोनेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता जा रहा है। और 2023 में 34 क्वेश्चन पूछे गए, जो कि ऑलमोस्ट 100% जंप है फ्रॉम द प्रीवियस नंबर. तो यहाँ पर ये भी आप मान के चलिए कि जीएस में अगर आपसे 30 क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो अराउंड 30 क्वेश्चन ही आपसे आईआर, लेबर और सोशल सिक्योरिटी के पूछेंगे। तो ये जो नंबर है कहीं ना कहीं फिक्स है। ये हो गए हमारे 35, 45, 55 और 60, 115 क्वेश्चन आप लोगों के फिक्स है। 5 क्वेश्चन आपको ऊपर नीचे देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों अब आपके पास ये क्लैरिटी मिल गई कि भाई कौन सा कंपोनेंट कितना इंपॉर्टेंट है। 2015 और 12 के एनालिसिस से कुछ लोग ये सोचते थे कि अगर हम IR, labour law, social security, account छोड़ भी देंगे तब भी हमारे पास 105 क्वेश्चन होंगे, तो 105 क्वेश्चन से भी हम पेपर क्वालिफाई कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अब वो बात गलत हो गई है, क्योंकि अब कहीं ना कहीं आप लोगों को IR and labour law, social security करना पड़ेगा, अकाउंट्स करना पड़ेगा, क्योंकि अगर वो छोड़ के जाते हैं तो आप सिर्फ 86 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की पॉसिबिलिटी में रहेंगे और 86 में आपको 200 मार्क्स स्कोर करना बहुत ही डिफिकल्ट फील होगा। तो कहीं ना कहीं कंपोनेंट्स आपको प्रिपेयर करने ही पड़ेंगे। तो ये एनालिसिस है कंपोनेंट वाइज वेटेज की। और दोस्तों यहाँ पर आपको एक ट्रेंड और मैं बता दूं कि आपकी प्रिपरेशन के तीन इंपॉर्टेंट एरिया होने वाले हैं। पहला इंपॉर्टेंट एरिया है quant, reasoning, English plus basics of computer application, ये आपका अराउंड 1/3 पेपर है। सिमिलरली सेकंड एरिया कौन सा है? सेकंड एरिया है आपका जीएस प्लस करंट अफेयर, ये आपका अगेन 1/3 पेपर है। और तीसरा एरिया है आपका special components, IR and labour law, social security and accounts, ये भी आपका 1/3 पेपर है। तो आपको इन तीनों एरियाज को प्रिपेयर करके जाना है जब आप इस एग्जाम में अटेम्प्ट करने जा रहे हो और आप क्वालिफाई करने के मकसद से जा रहे हो। अगर आप इनमें से कोई भी एक डोमेन छोड़ के जा रहे हो तो सो फिर आपकी सिलेक्शन होने के चांसेस बहुत ही डिम है और वो आप शायद नहीं चाहेंगे। तो this is the analysis of past year paper और बहुत सारी लर्निंग्स मैंने आपको बताई हैं। तो सो इन लर्निंग्स के बाद आपको अपनी स्ट्रेटेजी जो है रीप्लान करनी चाहिए अगर आप लोगों ने नहीं बनाई ढंग से, और अगर आपने बना रखे तो बहुत बढ़िया है, उसको फॉलो करते रहिए और कहीं ना कहीं अपनी तैयारी में पास्ट ईयर पेपर्स को अपने साथ रखिए, क्योंकि दोस्तों वो आपके लिए एक गाइडिंग लाइट है जो आपको बताते हैं कि आपका राइट टेक ऑफ प्रिपरेशन क्या होना चाहिए। ठीक है, अगर आपको फिर भी कोई डाउट है, कोई आपकी टेंशन है रिगार्डिंग द APFC examination और ईओ एग्जामिनेशन, कमेंट सेक्शन आपके पास है। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत।